हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? इस Ramesh Vishwakarma, आप देख रहे हैं आर्टेक। तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि सुबह उठकर बेड टी लेते हैं, लेकिन उसका नुकसान उन्हें जब पता चलता है तो उनके शरीर में पित्त की मात्रा बढ़ जाती है। इससे उनके शरीर में हार्मोन इम्बैलेंस की बीमारी आ जाती है, जिससे डायबिटीज़ और थायराइड भी हो सकती है। कुछ लोग तो ये समझते हैं कि डायबिटीज़ मीठा से होती है, लेकिन डायबिटीज़ होने का मुख्य कारण मीठा नहीं, आपके गलत खान पान है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि बासी मुँह पानी पीने के क्या फ़ायदे हैं। अब आप लोग को लग रहा होगा कि इसको जानने में क्या है, हम तो हमेशा पानी पीते हैं, ये पानी पीना भी कोई सीखने वाली बात है क्या? आपको बता दें कि पानी हमारी बॉडी का सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है। हमारा शरीर सत्तर प्रतिशत पानी से बना है, बाकी तीस प्रतिशत अन एलिमेंट है। मैं ये बातें आपको इसलिए बता रहा हूँ कि पानी पीने का तरीका ही हमें नहीं पता। कोई खड़े होकर पानी पीता है, कोई बोतल से, कोई बैठकर, कोई ठंडा, तो कोई गर्म पानी पीता है। दोस्तों, आयुर्वेद कहता है कि हमें सभी कार्य एक तरीके से करना चाहिए, उसमें पानी पीना भी एक तरीके में शामिल है। आपको बता दें कि सुबह के समय जो लार मुंह में इकट्ठा होती है वो शरीर के लिए अमृत के समान है। इस लार में बहुत से तत्व होते हैं, लेकिन हम क्या करते हैं, सुबह पहले ब्रश करके उसे बाहर निकाल देते हैं, जबकि उसे आपके शरीर में जाना चाहिए। इसी लार को अगर आप अपनी आंखों के नीचे लगाते हैं तो आपके डार्क सर्कल खत्म हो जाते हैं। अगर अपने पिंपल पर लगाते हैं तो वो पिंपल भी ठीक हो जाते हैं। आपकी लार में एंटीबायोटिक और एक तरह का आपका लार पेन किलर होता है। आपको याद होगा कि बचपन में जब हमारी उंगली में चोट लगती थी तो हम उसे मुंह में डाल लेते थे और इससे खून भी बहना बंद जाता था, साथ ही साथ हमारे दर्द भी कम हो जाता था। शायद आपको पता होगा कि आपके मुंह का घाव जल्दी इसीलिए ठीक हो जाता कि लार की वजह से। ये लार हमारे डाइजेशन को सही करती है और जब सुबह उठकर गुनगुना पानी पियेंगे तो यह लार सीधे आपके पेट में जाएगी और आपका पेट स्वस्थ होगा। अगर आपका पेट खराब है तो आपको सौ तरह की बीमारियां हो सकती हैं। दोस्तों, अब आप जब भी सुबह उठेंगे तो हल्के गुनगुने दो गिलास पानी पी लें। इससे सबसे पहले आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल होगा। हाई ब्लड प्रेशर आपको पता है कि साइलेंट किलर होता है। ये धीरे धीरे आपके शरीर को हार्ट अटैक की तरफ ले जाता है। हाई ब्लड प्रेशर से दिमाग की नसों में प्रेशर बढ़ जाता है और स्ट्रोक का खतरा भी बन जाता है, जिससे कि आप पैरालाइज यानी लकवा भी हो सकता है। अगर आपको किडनी में स्टोन हो जाए तो आप दो से तीन गिलास नियमित रूप से पानी पीकर इस स्टोन को बाहर निकाल सकते हैं। लोग कहते हैं कि हम खाते तो कम हैं फिर भी मोटे हो जाते हैं। तो आपको बता दें कि मोटापा ज़्यादा खाने से नहीं बल्कि गलत खान पान से होता है। अगर आपका खान पान सही है और आप रोज़ सुबह गुनगुना पानी पीकर रहते हैं तो आप अपने मोटापे को कम कर सकते हैं। आपको बता दें कि पानी हमेशा घूंट घूंट करके पीना चाहिए, एक साथ पानी नहीं पीना चाहिए, जिससे लार हर घूंट के साथ पेट तक पहुंचे। पानी ठंडा नहीं पीना चाहिए। ठंडा पानी पीने से आपकी आंतों में सिकुड़न आने लगती है, जिससे आपको कब्ज की समस्या हो सकती है। पानी हमेशा रूम टेम्परेचर पर पीना चाहिए या थोड़ा गुनगुना पानी अगर पीते हैं तो ज़्यादा बेटर है। और पानी हमेशा बैठ कर पीना चाहिए, खड़े होकर तो बिल्कुल नहीं पीना चाहिए। खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे आपका खाना सही से नहीं पच पाता है। अगर आपको पानी पीना ही है तो आप खाने के एक घंटे पहले पी लें। अगर आपके चेहरे पे पिंपल्स हैं तो आपको लगता होगा कि महंगे क्रीम और लोशन से हम, मेडिसिन से हम पिंपल्स को ठीक कर लेंगे, तो बिल्कुल नहीं। आपको इतना पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने पिंपल को खुद से ही ठीक कर सकते हैं। अगर आपके पिंपल्स हैं तो उसका मेन कारण है आपके खून में गंदगी, और आपके खून में ये गंदगी पैदा होती है आपके पेट की गड़बड़ी से। जब आप गुनगुना पानी पियेंगे तो आपका पेट स्वस्थ होगा, जब आपका पेट स्वस्थ होगा तो खून साफ होगा, और जब आपका खून साफ हो जाएगा तो चेहरे पे आपके ग्लो आ जाएगा, जिससे कि आपके पिंपल भी ख़त्म हो जाएंगे और आपका चेहरा काफ़ी अच्छे से ग्लो करेगा। दोस्तों, अगर ये नियम आप अपनाते हैं और बासी गुनगुना पानी पीते हैं तो आप हमेशा स्वस्थ रहते हुए कई बीमारियों से दूर रहेंगे। दोस्तों, आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.